देखो भाई दे केलाई स्टोरी वो मूवी है जिसके बारे में अभी के टाइम पर हर इंडियन बात करना चाता है। इस मूवी ने सहजादा सेलफी और किसी की जान मूवी का रिकॉर्ड तो तोड़ा ही है। इसके अलावा एक जार करोर रूपी का कलेक्शन करने वाली पठा मूवी का रिकॉर्ड भी का बैंकर तरीके से तोड़ा है। लिटरली भाई इस मूवी का जो बॉक्स ओफिस पर जादू चल रहा है वो किसी सुपरिस्टार की मूवी का भी नहीं चल पाता। दे केलाई स्टोरी मूवी ने अपने पहले दिन पर आठ करोर, दूसरे दिन प 16 करोर रूपे का कलेक्षन किया था। इससाब से इस मूवी के 3 दिनों का कलेक्षन 35 करोर रूपे होता है। और भाई ये कितना बड़ा कलेक्षन है इसका अंदाजा आप इस बास से लगा लो कि सह ज़्यादा और सेलपी के लाइट टाइम बॉक्स ओफिस कलेक्षन से भी आजकर जहांपर 8 या 9 दिन पर बड़े से बड़े सुपरिस्टार की मूवी भी निपर जाती हैं वहीं पर इस मूवी ने अपने 9 दिन पर अपने पहले दिन से भी दुगना कलेक्षन किया है। और भाई ये कलेक्षन सच में इतना ज़्यादा है कि आप इसका अंदाजा इस बास से लगा लो की 1000 करोर रूपे का कलेक्शन करने वाली पठान मुवी ने भी अपने 93 पर 16 करोर रूपे का कलेक्शन किया था और बाई इस मुवी ने अपने 10 वी दिन पर तो बोक्स ओपिस पर इतनी बंपर कमाई किये कि हेटर्स की बोलती बंद हो गई है इस मूवी ने अपने दसे दिन पर 30 करोर रूपी का कलेक्सن किया है इस citraaf से बाहिप इस मूवी के केवल 10 दिनों का कलेक्सन ही 136 करोर रूपे हो गया है वहीं इस मुवी के साथ रिलीज होई सलमान खान की किसी का वाई किसी की इरजयान मुवी का लाइप टाइम का बोक्स ओफिस कलेक्शन 110 करोर रुपे है अब अगर बात करें कि क्या ये मुवी दक कस्मीर फाइल्स मुवी का बोक्स ओफिस कलेक्शन तोड़ पाएगी या नहीं तो भाई इसका सिंपल सा जवाब है बिल्कुल तोड़ सकती है दख कस्मीर फइल्स मुवी का लाइप टाइम बॉक्स ओफिस कलेक्शन दो सो तरेपन करोर रुपे था इस मुवी के बॉक्स ओफिस कलेक्शन को बीट करना दख के लाइश स्टोरी के लिए इतना भी इजी नहीं होने वाला लेकिन लगबक एक महिने तक कोई भी बड़ी मुवी रिलीज नहीं होने वाली सीधे 16 जून को प्रवास की आदिपुरूस मुवी रिलीज होगी इतने समय में ये मुवी आसानी से दे कस्मीर फाइल्स मुवी का रिकॉर्ड तोड़ दे की बाकि आप इस मुवी के बारे में क्या सोचते हो मैं मिलूंगा आपको अपने अगले वीडियो में तब तक टाटा बाई बाई